Okay, so today's market was in some kind of euphoria. क्या बेहतरीन गैप अप ओपन हुआ, ये चीज हम डिस्कस कर रहे थे लास्ट एनालिसिस वीडियो पे भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि ये जो लगभग थर्टी मई का जो लो है वो सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, because इसके ऊपर, इसके नीचे मार्केट नहीं निकलना चाहिए अगर मार्केट को अपसाइड में सस्टेन करना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली वही हुआ है। अच्छा खासा एग्जिट पोल के कारण हमें आज इतना अच्छा देखने को मिला है। अब देखना पड़ेगा कल कैसे मार्केट रिएक्ट करता है। लेवल्स टू बी ऑनेस्ट कुछ भी उस तरह से निकल के नहीं आएगा, because ये टेक्निकल्स नहीं, फंडामेंटल्स नहीं, यहाँ पे एक सेंटिमेंटल मार्केट प्ले आउट करेगा। फिर भी मैं आप लोगों के साथ कुछ चीजें शेयर करना चाहता हूँ, एक ब्रॉडर व्यू। ये जो रेंज है इसको ब्रेक किया है निफ्टी ने और ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है, तो कल को अगर किसी भी तरीके से आज के हाई के ऊपर निकलना चालू करता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं यही रेंज का जो four and five percent, four and half five percent है वो हम अपसाइड में प्रोजेक्शन कर सकते हैं, जो कि मार्केट को फर्दर लेके जा सकता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास। Similar kind of story just like Nifty, bank Nifty में भी अगर हम बैंक निफ्टी को भी चेक करते हैं, जस्ट सेकंड, अगर हम बैंक निफ्टी को चेक करते हैं सिमिलर काइंड ऑफ स्टोरी, ये जो लो था बैंक निफ्टी का थर्टी मई का वो इंपॉर्टेंट था, मैंने मार्क करके रखा था, आप लोगों के साथ शेयर करके रखा था, उसके नीचे नहीं निकलना चाहिए मार्केट को अगर अपसाइड सस्टेन करके रैली करना है, और उसको कभी भी तोड़ा नहीं है, गैप अप ओपन हो गया और कहीं ना कहीं रेंज के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। सेम अगर आज के हाई के ऊपर फिर से कल मार्केट निकलना चालू करता है तो कहीं ना कहीं हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं यही जो साढ़े चार पांच परसेंट का प्रोजेक्शन है इसी को हम अपसाइड में एक्सपेक्ट करेंगे, जहां से आज का ब्रेकआउट हुआ है यहां से लगभग लगभग अगर हम मान के चलते हैं तो सिमिलर काइंड ऑफ स्टोरी साढ़े चार पांच परसेंट लगभग फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक एटलीस्ट एक राउंड नंबर तक हम चार परसेंट तो एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हैं इनकेस अगर मार्केट आज के हाई के ऊपर फिर से निकलना शुरू करता है। तो सिंपल हम कैसे प्लान करेंगे, देखिए मेजर पोजीशन में आपको यही बोलूंगा, ठीक ठाक मतलब एग्रेसिव मत बनाइए, because जो इंडिया विक्स है ना, आपको एक चीज समझना पड़ेगा, ये जो ये होता है India VIX crash, India VIX जैसे धर धर करके गिरेगा, ऑप्शन का प्रीमियम उतना फास्ट नहीं बढ़ पाएगा, वो वहां पे ही होवर करता रह जाएगा, एक्सपायरी भी सामने आ रहा है। और देखिए ये सिर्फ वोट के कारण से नहीं है, जीडीपी का रेट भी बहुत अच्छा आया है, लगभग eight point two percent, that is absolutely phenomenal growth. तो कहीं ना कहीं इंडिया विक्स अगर स्लो डाउन होता है, लगभग लगभग अगर हम मान के चलते हैं इंडिया विक्स इक्कीस की जगह पे छब्बीस, सोलह सत्रह के आसपास, पंद्रह सोलह के आसपास आना शुरू करता है, तो आप कहीं पे भी ट्रेड कीजिए, according to as an option buyer आप वो मजा नहीं ले पाएंगे। अगर आपके पास कैपिटल है तो मैं आपको प्रेफर करूंगा ऑप्शन सेलिंग करके आप एक बार कर सकते हैं। कहां पे, इनकेस अगर मार्केट कल आज के हाई के ऊपर फिर से निकलना शुरू करता है। तो एक और चीज होगा, ये अगर फ्लैट ओपन होता है तो ही आप ट्रेड कर पाएंगे, अगर गैप अप ओपन होता है तो दोनों तरफ आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? गैप अप ओपन होगा आज की तरह एक छोटा प्रॉफिट बुकिंग आएगा, फिर ऊपर जा सकता है, या फिर एक रैली आ सकता है, तो बहुत सारा चीजें यहाँ पे हो जाता है। जैसे अगर गैप अप ओपन होता है तो फाइंड आउट कीजिए डे लो का लिक्विडिटी से, या फिर कहीं ना कहीं छोटा मोटा लोअर टाइम फ्रेम में कुछ स्ट्रक्चर बनने के बाद ट्रेड करने का, अदरवाइज फ्रेश लेवल निकल के नहीं आएगा। दोनों इंडेक्स अभी ऑल टाइम हाई के आसपास है और ब्रेकआउट दिया है, तो एक रैली फिर से हम अपसाइड की तरफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो प्लीज एक और दिन, इतना दिन आप वेट कर लिए जिनके पास बीटीएसटी पोजीशन था, फ्राइडे को मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था स्ट्रैंगल वाला चीज, वो भी आज एक सौ, एक सौ दस पॉइंट का ही प्रॉफिट दिया है, because VIX crash कर गया, ये हम एक्सपेक्ट कर भी रहे थे। और कहीं ना कहीं देखिए हम अगर एक न्यूट्रल व्यू लेके चलेंगे कि कॉल भी लेना है पुट भी लेना है तो प्रॉफिट ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। वेयरएज यही चीजों पे अगर आप थोड़ा सा कॉमन ट्विक्स लगा देंगे कि आप बुलिश ज्यादा है तो कॉल दो लेंगे पुट एक लेंगे, तो ऑब्वियसली आपका प्रॉफिट बढ़ के आएगा। ये सारे चीज बोला नहीं जाता, ये सारे चीज अकॉर्डिंग टू व्यू किया जाता है, ठीक है। तो अगर गैप अप ओपन होता है वेट कर लीजिए, थोड़ा सा स्ट्रक्चर दिखे तो ही ट्रेड कीजिए। फ्लैट ओपन होकर तोड़ता है तो obviously you can we can go for the trade. अब अगर गैप डाउन ओपन होता है, जो कि थोड़ा सा थोड़ा सा out of the syllabus question होगा, ठीक है, अगर गैप डाउन ओपन होता है तो वहां पे हड़बड़ी मत कीजिए, दस बजे के बाद देखना शुरू कीजिए, ठीक है, because result आना शुरू होगा दो बजे तक, एकदम दो बजे के आसपास तक पूरा क्लियर हो जाएगा क्या होने वाला है नहीं होने वाला है। तो आप चाहे तो अगर गैप डाउन ओपन होकर मार्केट सस्टेन कर भी रहा है कोई बात नहीं है, दो बजे के बाद अगर डे हाई तोड़ रहा है तो similar kind of story bank Nifty और निफ्टी दोनों में हम ट्रेड कर सकते हैं। अगर गैप डाउन ओपन होकर मार्केट फ्री फॉलिंग हो रहा है तो कहीं ना कहीं गड़बड़ है, वहां पे अगर आपके पास कुछ स्टॉक से प्रॉफिट वगैरह है बुक कर सकते हैं, और दो बजे के बाद अगर सस्टेन करके फिर डे हाई तोड़ रहा है तो फिर रीशेड्यूल, मतलब फिर से उनको रिस्टॉक कर सकते हैं, अदरवाइज जाने देंगे। बिकॉज क्या है ना, एग्जिट पोल एक प्रेडिक्शन होता है, फाइनल रिजल्ट तो कल ही आने वाला है। ओवरऑल हम एक्सपेक्ट करेंगे कि 330 प्लस सीट्स आए। Anything above 310, 12, 30 is very good for the market. Anything above 350 is extremely good for the market. Anything below 306 is not good for the market and anything below 300 is dangerous for the market. ये सिंपल सा है और कोई लेवल्स निकल के आएगा नहीं। और कृपया करके कल एक्सपायरी है फिन निफ्टी का, तो वहां पे ट्रेड मत कीजिए। मेरा ये वीडियो बनाने का बस यही पर्पस था कि प्लीज कल का दिन आहिस्ता से कर लीजिए, बिकॉज फ्रेश लेवल्स आने के लिए एक और दिन हमें बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कल का रिजल्ट कैसे प्ले आउट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अदरवाइज अगर आप कल ट्रेड नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। इंडिया विक्स नीचे आ रहा है धीरे धीरे, जैसे एक बार नीचे आ जाता है वेडनेसडे से हम बढ़िया से ट्रेड कर सकते हैं। बाकी मैं भी कुछ उतना एग्रेसिवली ट्रेड नहीं करूंगा, स्टॉक्स रिलेटेड फोकस ज्यादा कीजिए, सेक्टर पे फोकस कर दीजिए, बिकॉज स्टॉक्स का जो प्राइस होगा अभी भी बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव प्राइसेस पे है। एग्रोकेमिकल्स हो गया, इन सब पे फोकस कीजिए। और अगर फ्लैट ओपन होता है तो ट्रेड बनेगा, गैप अप ओपन होता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपसाइड ही, तो हम डे आउट का लिक्विडिटी या कहीं पे भी डाउन साइड लिक्विडिटी गैप पे ट्रेड कर सकते हैं। और अगर गैप डाउन ओपन होता है दोनों इंडेक्स में, वो out of the question syllabus, out of the syllabus question आने वाला है, वहां पे थोड़ा संभाल के कीजिएगा, बिकॉज अगर गैप डाउन ओपन होता है दो तीन सिनेरियो हो सकता है। एक साइडवेज हो गया जिसका चांसेस बहुत कम है, एक हो गया फ्री फॉल। अगर फ्री फॉल होता है तो कुछ गड़बड़ है, वहां पे दो बजे से पहले, डेढ़ बजे से पहले कुछ करने की कोशिश मत कीजिए, नहीं तो हाथ जल जाएगा, बड़ा बड़ा कैंडल आ सकता है। और इनकेस अगर गैप डाउन ओपन होकर तुरंत वो कवर कर रहा है तो कहीं ना कहीं ठीक है, ये एक प्रॉफिट बुकिंग आया था, पूरा खेल हो चुका है, अब हम बस वेट करेंगे, जैसे रिजल्ट अच्छा आ जाएगा और फिर डे हाई को तोड़ेगा हम ट्रेड ले लेंगे। बिकॉज ऐसा भी हो सकता है कि दो बजे के बाद भी एक और फ्रेश मोमेंटम दे दिया जो मार्केट को और ज्यादा खींच के लेके जा सकता है, ठीक है। चलिए वीडियो को यहाँ पे खत्म करेंगे, कल हम लाइव में बैठेंगे, सुबह से भी आने की कोशिश करूंगा फर्स्ट हाफ में। तब के लिए, तब तक के लिए मुलाकात होगा। नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। तब तक के लिए take care, bye bye, trade smartly. मिलेंगे कल लाइव ट्रेडिंग सेशन में।